So, uh, very good afternoon and a very, very warm welcome to all the beautiful aspirants. Hi, this is Shubham and I welcome you all back on the platform of LawEx by Smartkeeda. आप सभी खूबसूरत लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है LawEx by plat LawEx by Smartkeeda के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे, जहां पे हम रोजाना CLAT एग्जाम 2025, जिसका एग्जाम दिसंबर 2024 में होने वाला है, इसे डेडिकेट करते हुए रोजाना के इंपॉर्टेंट Current Affairs के न्यूज को डिस्कस करते हैं। सो, आज मैं फिर से आपके सामने प्रेजेंट हूं दो इंपॉर्टेंट न्यूज के साथ। तो आइए देखते हैं कौन से वो दो इंपॉर्टेंट न्यूज हैं एंड क्यों आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो बढ़ते हैं द वेरी फर्स्ट न्यूज की तरफ। The very first news of today session आप सभी के सामने ये रहा। पहला न्यूज है India backs Palestine's bid for full UN membership. तो यहां पे रिसेंटली क्या हुआ है, यहां पे एक रेजोल्यूशन जो है ये प्रेजेंट किया गया था in front of United Nations कि पैलेस्टीन को यूनाइटेड नेशन की मेंबरशिप मिलनी चाहिए। अब यूनाइटेड नेशंस की मेंबरशिप के लिए यहाँ पे वोटिंग होता है, जहां पे बहुत सारे कंट्रीज ने पैलेस्टीन की तरफ से वोट किया कि जी हाँ बिल्कुल पैलेस्टीन को मेंबरशिप मिलनी चाहिए, Palestine should be included in the United Nations list of countries, जहां पे इंडिया और बहुत सारे देश शामिल है। एंड ऑल्सो यहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज ने इस पर्टिकुलर बिड को के अगेंस्ट में भी वोट दिया है। टोटल 9 कंट्रीज ऐसी है जिसने इस पर्टिकुलर बिड के अगेंस्ट में वोट दिया है। टोटल 143 कंट्रीज ऐसी है जिन्होंने पैलेस्टीन को यूएन का मेंबर बनाने के लिए बिड किया है। एंड ऑल्सो यहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज ऐसे थे जो कि एब्सेंट थे, जिन्होंने बिडिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया है। ठीक है, तो आइए समझते हैं पूरे मामले को। ठीक है, देखिए इस पर्टिकुलर आर्टिकल को के अंदर हम लोग सबसे पहले किन बातों पर फोकस करेंगे, तो सबसे पहले हम कॉन्टेक्स्ट समझेंगे न्यूज की, ऑल्सो रेजोल्यूशन जो प्रेजेंट किया गया था जिसके ऊपर वोटिंग हुई है उस रेजोल्यूशन को समझेंगे, ऑल्सो इंडिया एंड पैलेस्टीन के रिलेशनशिप को समझेंगे। हम समझेंगे how does a country become a member of United Nation, United Nation का मेंबर बनने के लिए उस कंट्री को किस क्राइटेरिया को फुलफिल करना पड़ता है। ऑल्सो यहाँ पे परमानेंट ऑब्जर्वर स्टेटस जो, जो यूएन इसे समझेंगे, additional right and privilege of Palestine as an observer state and Arab League के बारे में भी समझेंगे। आइए, सो सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट ये है, a resolution was passed in the United Nations. United Nations के पहले के बारे में पहले बात करते हैं। यूनाइटेड नेशंस की अगर मैं बात करूं, this particular body was established in the year, है ना, इसका हेडक्वार्टर की बात करेंगे हम, बात करेंगे इसके कितने प्रिंसिपल ऑर्गन्स होते हैं, प्रिंसिपल ऑर्गन्स होते हैं, what is the motive to establish, what was the motive to establish, यूनाइटेड नेशंस, ठीक है, एंड यूनाइटेड नेशंस किसका सक्सेसर है, है ना, किसका सक्सेसर है इसे भी डिस्कस करेंगे, किसका सक्सेसर है इसे भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यूनाइटेड नेशंस को स्टैब्लिश किया जाता है 1945 में, after the first after the second world war. Second world war के बाद इसे स्टैब्लिश किया जाता है। याद रखना इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क में देखने को मिलने वाला है, न्यूयॉर्क के अंदर। इसके छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, है ना, इसके सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, उनके बारे में बात करते हैं। United Nations Economic and Social Council, United Nations Trusteeship, Trusteeship, United Nations Secretariat, Secretariat, United Nations International Court of Justice, साथ ही साथ यहाँ पे United Nations General Assembly and United Nations Security Council भी देखने को मिलेगी। तो इसके आपको छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स देखने को मिलेंगे। कितने? तो number one is United Nations Economic and Social Council, number second is United Nation Trusteeship, number third is United Nation Secretariat, number fourth is United Nations International Court of Justice, number fifth is United Nation General Assembly and number six is United Nations Security Council. याद रखना इन सभी बॉडीज की हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगी, बट यहाँ पे इकलौती ऐसी बॉडी जिसका हेडक्वार्टर आपको दी हेग में देखने को मिलने वाला है। कहाँ पे? The Hague which is in Netherland के अंदर देखने को मिलने वाला है, ठीक है। इसे स्टैब्लिश करने के पीछे मोटिव था to maintain peace and security, है ना, पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए इस पर्टिकुलर बॉडी को स्टैब्लिश किया जाता है। यूनाइटेड नेशंस किसका सक्सेसर है? तो याद रखना ये लीग ऑफ नेशंस का सक्सेसर है। League of Nations which was established after the First World War, 1919 से लेकर 1944-45 तक ये काम करता है एंड इसके बाद इसको बंद करके यूनाइटेड नेशंस को स्टैब्लिश किया जाता है। सो, यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस के अंदर एक रेजोल्यूशन पास किया जाता है with an overwhelming majority supporting full membership of Palestine and pressing the Security Council to give favourable consideration to the bid. तो यहाँ पे देखिए यूनाइटेड नेशंस में एक रेजोल्यूशन आता है, उस रेजोल्यूशन को मेजॉरिटी के साथ पास किया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से अर्ज किया जाता है कि ये पैलेस्टीन को मेंबरशिप दिलाने के लिए, पैलेस्टीन को यूएन का मेंबरशिप दिलाने के लिए, है ना, फेवरेबल, उनके फेवर में कंसिडरेशन करें, यानी कि उनकी फेवरेबल कंसिडरेशन के लिए भी यहाँ पे डिमांड की गई है, ठीक है। आइए अब समझते हैं रेजोल्यूशन के डिटेल्स को, ठीक है। So resolution, admission of new members to the United Nations in support of the state of Palestine full membership in the UN. तो यहाँ पर रेजोल्यूशन क्या था? रेजोल्यूशन ये था कि यूनाइटेड नेशंस के अंदर पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप दिलाना। रेजोल्यूशन इंट्रोड्यूस बाय, इस रेजोल्यूशन को इंट्रोड्यूस किसने किया है? इस रेजोल्यूशन को इंट्रोड्यूस किया गया है यूनाइटेड अरब इमारेट्स, जो कि एट प्रेजेंट अरब लीग के चेयरपर्सन भी है, यानी कि यूएई जो है इसने रेजोल्यूशन को यूनाइटेड नेशंस के सामने रखा। उसके बाद वोटिंग हुई, वोटिंग में majority of the countries which are the member of United Nations, इन्होंने पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप दिलाने की बात की, ठीक है। प्रेजेंट में यूएई जो है ये अरब लीग का मेंबर है, साथ ही साथ एट प्रेजेंट ये यूएई, अरब लीग की जो चेयरमैनशिप है वो भी यूएई के पास है। अब रेजोल्यूशन की बात करें तो 143 कंट्रीज ऐसी थी जिन्होंने ये कहा कि पैलेस्टीन को यूनाइटेड नेशंस का फुल मेंबरशिप मिलना चाहिए, जिसमें इंडिया भी इंक्लूडेड है। 25 कंट्रीज ऐसी थी जो कि पार्टिसिपेट नहीं करती है एंड 9 कंट्रीज ऐसी थी जिसने अगेंस्ट में वोट दिया कि पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप नहीं मिलना चाहिए यूनाइटेड नेशंस का। Those countries are Israel, United States, Hungary, Argentina, Micronesia, Nauru, Palau, Papua New Guinea, है ना। ये सारे कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने यूनाइटेड नेशंस के इस रेजोल्यूशन के अगेंस्ट में वोट किया कि पैलेस्टीन को नया मेंबर बनाना चाहिए या नहीं, ठीक है। The resolution determined that state of Palestine is qualified for membership in the United Nations. Resolution ये कहता है कि भैया जो पैलेस्टीन है ये सारे क्राइटेरिया फुल करता है to become the full member of United Nations in accordance with Article 4 of the Charter of the UN. So Charter 4 of the United Nations के अकॉर्डिंग पैलेस्टीन वो सारी क्राइटेरियाज फुलफिल करता है जिसमें वो मेंबर बन सके यूनाइटेड नेशंस का, ठीक है। And should therefore be admitted to a membership in the United Nations. It recommended that the Security Council reconsider the matter favorably in the light of this determination. तो यहाँ पे Security Council को redetermine, reconsider करने की जरूरत है कि पैलेस्टीन को मेंबरशिप देनी चाहिए, ठीक है। अब समझते हैं इंडिया एंड पैलेस्टीन के बीच में रिश्ते की अच्छे के अच्छे हैं या नहीं अच्छे हैं, या रिश्ते हैं तो कब से रिश्ते हैं, ठीक है, क्योंकि इंडिया ने इन फेवर वोट किया है कि पैलेस्टीन को यूएन का मेंबर बना दीजिए। So India was the first non Arab country, India जो है ये पहली नॉन अरब कंट्री थी जिसने पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन को रिकॉग्नाइज किया था as a sole representative of Palestinian people. तो यहाँ पे पैलेस्टीनियन पीपल के लिए के पास पैलेस्टीनियन पीपल के रिप्रेजेंटेटिव के फॉर्म पे पीएलओ दिखने को मिलेगा, जिसे इंडिया ने रिकॉग्नाइज किया था। India was the very first country excluding those of Arab League nations, जिन्होंने ये जे, जिन्होंने ये रिकॉग्नाइज किया था। एंड इंडिया ने इससे रिकॉग्नाइज किया था 1974 में and recognise the state of Palestine in 1988। तो यहाँ पे देखिए India was the very first non Arab country जिसने पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंटेटिव के रूप में रिकॉग्नाइज किया था पैलेस्टीनियन लोगों का in the year 1974 and also in the year 1988 Palestine को एक स्टेट या एक कंट्री के रूप में भी रिकॉग्नाइज किया था by the India. India opened its representative office to the Palestine Authority in Gaza in 1996, reallocating it to Ramallah in 2003. तो यहाँ पे इंडिया ने अपना एक ऑफिस भी, ऑफिस की भी शुरुआत की थी गाजा के अंदर 1996 में, बट इसे बाद में रीलोकेट किया गया 2003 में इन द रामअल्लाह रीजन। ठीक है, तो इंडिया एंड पैलेस्टीन के रिलेशनशिप काफी बेहतर देखने को मिलते हैं और इसी वजह से इंडिया ने इन फेवर वोट किया है पैलेस्टीन के लोगों के लिए या पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप दिलाने के लिए। अब how does a country become a member of the United Nations? United Nations के लिए, यूनाइटेड नेशंस के अंदर फुल मेंबरशिप पाने के लिए किसी भी कंट्री को कौन से क्राइटेरिया को फॉलो करना पड़ता है? So membership in the organisation, यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस की बात कर रहा हूं, in accordance with the charter of the United Nations is open to all peace loving states that accept the obligation contained in the United Nations Charter and in the judgment of the organization are able to carry out this obligation. तो यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस चार्टर के अंदर जिन भी क्राइटेरिया को फॉलो करने की बात की जाती है, अगर वो कंट्री उन चार्टर को, उन, उन ऑब्लिगेशंस को फॉलो करने को तैयार है, साथ ही साथ वो कंट्री पीस मेकिंग कंट्री है, पीस लविंग कंट्री है, तो वो मेंबरशिप हासिल कर सकती है। States are admitted to membership in the United Nations by a decision of the General Assembly upon the recommendation of Security Council. So यहाँ पे देखिए यूनाइटेड नेशंस के छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स में आपको security council and general assembly देखने को मिलेगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स है यूनाइटेड नेशंस की। जनरल असेंबली यहाँ पे एक पार्लियामेंट की तरह काम करता है जहाँ पे लॉज बनाए गए थे। Security council security related issues को देखता है। तो यहाँ पे क्या होता है, अगर आपको मेंबरशिप बन, अगर आपको मेंबर बनना है यूनाइटेड नेशंस का, तो आपको एक तो भैया पीस लविंग कंट्री होनी चाहिए, पीस मेकिंग कंट्री होनी चाहिए। साथ ही साथ यूनाइटेड नेशंस के चार्टर में जो भी क्राइटेरिया दिए गए हैं उन क्राइटेरिया को आपको फॉलो करना चाहिए। साथ ही साथ सिक्योरिटी काउंसिल के रिकमेंडेशन से जनरल असेंबली उस पर्टिकुलर कंट्री को फुल मेंबरशिप प्रोवाइड करती है।
अब the procedure is briefly as follows, पूरा प्रोसीजर समझते हैं। The state submit an application to the Secretary General and a letter formally stating that it accepts the obligation under the charter. Let's say Palestine को मेंबर बनना है, let's say Palestine को मेंबर बनना है तो पैलेस्टीन जाएगा भैया सिक्योरिटी सेक्रेटरी जनरल के पास। फिलहाल सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटेरेस, लिख लेना, एंटोनियो गुटेरेस के पास जाएँगे। एंटोनियो गुटेरेस के पास जाके पैलेस्टीन अपना एप्लीकेशन देगा और कहेगा कि भैया यूनाइटेड नेशंस के चार्टर में जितने भी क्राइटेरिया है वो क्राइटेरिया हम फुलफिल करते हैं, वो ऑब्लिगेशंस हम मानते हैं, आप हमें मेंबरशिप दो। The Security Council consider the application. Security Council इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन जो कि सेक्रेटरी जनरल के पास दी गई है बाय द पैलेस्टीन, इसको कंसीडर करेगी। Any recommendation for admission must receive the affirmative vote of 9 of the 15 member of the council, provided that none of its 5 permanent member, China, France, Russian Federation and United Kingdom of Britain and Northern Ireland and the United States of America have voted against the application. If the council recommend admission, the recommendation is presented to the General Assembly for consideration. A two-third majority vote is necessary in the assembly for admission of a new state. Membership become effective the date the resolution for admission is adopted. तो यहाँ पे देखिए प्रोसेस क्या है। पैलेस्टीन जो है, पैलेस्टीन एक एप्लीकेशन देगा, एप्लीकेशन देगा सिक्योरिटी, सॉरी, किसको देगा भैया, हाँ सेक्रेटरी जनरल को। सेक्रेटरी जनरल को भैया यहाँ पे एप्लीकेशन देगा। सेक्रेटरी जनरल इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करेगा और एक्सेप्ट करने के बाद भैया वो कहाँ भेज देगा रिकमेंडेशन के लिए, तो वो भेज देगा सिक्योरिटी काउंसिल के पास। सिक्योरिटी काउंसिल के पास कंसिडरेशन के लिए यहाँ पे भेज दिया जाएगा। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो सिक्योरिटी काउंसिल है यहाँ पे 5 परमानेंट मेंबर्स होते हैं एंड 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं जिनको अपॉइंट किया जाता है 2 इयर्स के टेन्योर के लिए, ठीक है। ये परमानेंट मेंबर्स होते हैं, इनके पास वीटो पावर होता है। तो out of this 15 members 9 members को, out of this 15 members 9 members को यहाँ पे 9 मेंबर्स को पैलेस्टीन के लिए वोट करना पड़ेगा। साथ ही साथ एक बात आपको याद रखनी होगी कि आउट ऑफ दिस 15 ये जो 5 मेंबर्स हैं, है ना, ये अपना वीटो का इस्तेमाल नहीं करेंगे तब ही जाकर इस चीज को आगे बढ़ाया जा सकता है। अगर 5 परमानेंट मेंबर्स में से किसी ने भी वेटो पावर का इस्तेमाल किया तो यहाँ पे ये जो एप्लीकेशन है ये कैंसिल हो जाएगा। ये जो 5 मेंबर्स जो है ये फाउंडिंग मेंबर्स है यूनाइटेड नेशंस की, जैसे यहाँ पे रशिया है, जैसे यहाँ पे फ्रांस है, चाइना है, यूएसए है, यूके है, ये 5 वो परमानेंट मेंबर्स है जिनके पास वेटो पावर है। तो अगर पहली बात तो ये कि 15 में से 9 वोट आने चाहिए पैलेस्टीन के फेवर में। साथ ही साथ दूसरा कंडीशन यह है कि 5 मेंबर्स में से कोई भी मेंबर वीटो पावर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा किया गया तो ये एप्लीकेशन वहीं पे रद्द हो जाएगा। उसके बाद ये जनरल असेंबली में चला जाएगा, सिक्योरिटी काउंसिल के बाद ये जनरल असेंबली में चला जाएगा। एंड जनरल असेंबली में जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं उसको दो, उसके दो तिहाई कंट्रीज को यहाँ पे पैलेस्टीन के फेवर में वोट करना पड़ेगा, तब जाकर पैलेस्टीन एक यूएन का परमानेंट, यूएन का मेंबरशिप, फुल मेंबरशिप यूएन का मिल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये पूरा प्रोसेस है। फिर से प्रोसेस को समझो। मैंने कहा <coughs> मैंने कहा भैया सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले सबसे पहले पैलेस्टीन को, लेट्स से पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप चाहिए, तो पैलेस्टीन क्या करेगा, वो जाएगा कहां पे, वो जाएगा सेक्रेटरी जनरल के पास, सेक्रेटरी जनरल के पास जाएगा। कौन है? एंटोनियो गुटेरेस, एंटोनियो गुटेरेस। वहां पे जाके अपना एप्लीकेशन सबमिट करेगा, एप्लीकेशन सबमिट करेगा। ये जो एप्लीकेशन सबमिट करेगा, ये एप्लीकेशन कहां जाएगा? सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पास जाएगा। सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर आपको 15 मेंबर कंट्रीज देखने को मिलेंगे, मेंबर कंट्रीज देखने को मिलेंगे। और ये जो 15 मेंबर कंट्रीज हैं, यहाँ पे 10 permanent members, sorry, 10 non permanent members हैं, non permanent members and 5 permanent members हैं। ये 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स इन्हें 2 साल के लिए अपॉइंट किया जाता है, और ये परमानेंट मेंबर्स होते हैं, इनके पास वीटो पावर होता है। तो जब सिक्योरिटी काउंसिल के पास कंसिडरेशन के लिए ये एप्लीकेशन आएगा, यहाँ पे क्या होगा, वोटिंग होगा। यहाँ पे वोटिंग होगा। वोटिंग में out of 15 votes, out of 15 है ना, आउट ऑफ 15 मिनिमम 19 वोट्स, 9 वोट्स की जरूरत पड़ेगी, मिनिमम 9 वोट्स की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी। साथ ही साथ पॉइंट नंबर 2, साथ ही साथ पॉइंट नंबर 2, जो परमानेंट मेंबर्स हैं, है ना, वो अपना वीटो पावर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर करते हैं तो ये एप्लीकेशन पहले ही कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद ये एप्लीकेशन आ जाएगा जनरल असेंबली के पास, जनरल असेंबली के पास। जनरल असेंबली में जितने भी कंट्रीज मेंबर्स हैं उसका 2/3 वोट मिलना चाहिए पैलेस्टीन के फेवर में, पैलेस्टीन के फेवर में, और तब जाकर पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप मिल सकता है, फुल मेंबरशिप मिल सकता है। तो ये पूरा प्रोसेस फॉलो किया जाता है, ठीक है। यूनाइटेड नेशंस के अंदर अगर किसी यूनाइटेड नेशंस के अंदर किसी मेंबर को फुल मेंबरशिप चाहिए हो तो, ठीक है, ये बात आई गेस क्लियर हो गया। और permanent observer status to the UN, ये क्या है भैया? तो देखिए, non-member states of the United Nations which are member of one or more specialized agencies can apply for the status of permanent observer. वो कंट्रीज जो कि, वो कंट्रीज जो कि यूनाइटेड नेशंस की मेंबर नहीं है, बट यूनाइटेड नेशंस के और भी प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं उनकी मेंबर है, तो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं परमानेंट ऑब्जर्वर स्टेटस की। The status of a permanent observer is based purely on practice and there are no provision for it in the United Nations Charter. United Nations Charter में परमानेंट ऑब्जर्वर कंट्रीज के लिए कोई भी यहाँ पे ऑब्लिगेशंस नहीं है या कोई भी क्राइटेरिया के बारे में लिखा नहीं है। The practice dates from 1946 when the Secretary General accepted the designation of Swiss government as a permanent observer to the United Nations. तो इसकी शुरुआत जो है स्विट्जरलैंड से हुई थी। Observer were subsequently put forward by certain state that later become United Nations member, including Austria, Finland, Italy, Japan. Switzerland became a UN member on 10 September 2002. तो पहले देखिए परमानेंट ऑब्जर्वर का स्टेटस अगर आपको मिल गया तो फ्यूचर में जाकर आपको परमानेंट मेंबरशिप का भी स्टेटस मिल जाता है, है ना, फुल मेंबरशिप का भी स्टेटस मिल जाता है। Permanent observer have free access to most meetings and relevant documentation, तो उनको मीटिंग्स में भी इजाजत मिलती है, साथ ही साथ डॉक्यूमेंटेशन में भी यहाँ पे उनको इजाजत मिलती है। Many regional and international organizations are also observer in the work and annual session of the General Assembly. तो यहाँ पे परमानेंट ऑब्जर्वर स्टेटस का मतलब अगर आपको समझ गए हो, ठीक है। अगला है additional right and privilege of Palestine as an observer status, ठीक है। अगर भी पैलेस्टीन ऑब्जर्वर स्टेट बनता है, ऑब्जर्वर कंट्री बनता है, किसका, यूनाइटेड नेशंस का, तो उसको क्या बेनिफिट मिलने वाला है। As of the 79th session of the United Nations General Assembly in September 2024, Palestine will receive additional right and privilege despite being an observer state. तो यहाँ पे ऑब्जर्वर स्टेट होते हुए भी इसको कुछ एडिशनल राइट और प्रिविलेज मिलने वाले हैं। याद रखना सितंबर 2024 से 79th सेशन शुरुआत होगा, फिलहाल 78th सेशन चल रहा है जिसके प्रेसिडेंट है डेनिस फ्रांसिस। ये बात भी आपको याद रखना, जिसके चेयरपर्सन होंगे Dennis Francis. This rights include sitting among member states in alphabetical order, alphabetical order में है ना, ये, अ, जनरल असेंबली के अंदर बैक, बैठ सकते हैं, स्टेटमेंट दे सकते हैं, eligibility for election as officer in the General Assembly and its main committee and full participation in UN conference and international meeting under the General Assembly auspices. However, Palestine as an observer state does not have voting right in the General Assembly or the ability to put forward its candidature for UN organs. So यहाँ पे पैलेस्टीन ऑब्जर्वर स्टेटस के लिए, पैलेस्टीन को अगर ऑब्जर्वर स्टेटस में मिलता है तो उसको ये बेनिफिट्स होने वाली है, जैसे वो मीटिंग्स में पार्टिसिपेट करता है, कर सकता है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर्स में बैठ सकता है, स्टेटमेंट दे सकता है, ठीक है, जनरल असेंबली के अंदर अपने ऑफिसर्स को इलेक्ट करने के लिए इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकता है, बट क्या नहीं कर सकता है, जनरल असेंबली में वोटिंग नहीं कर सकता है, एंड जनरल असेंबली के जो मेन प्रिंसिपल ऑर्गन्स है वहाँ पे भी वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। ठीक है, अब मैंने आपको बताया कि यूएई जो कि एट प्रेजेंट चेयरमैनशिप है इसके पास अरब लीग का, इसने रेजोल्यूशन को प्रेजेंट किया है यूनाइटेड नेशंस के अंदर कि पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप मिलनी चाहिए यूनाइटेड नेशंस की। तो उस अरब लीग के बारे में समझते हैं। So Arab League is a regional multinational organisation of Arabic speaking countries in the Middle East and North Africa. So ऐसे कंट्रीज जो कि अरबिक बोलती हैं, इन कंट्रीज का भैया एक क्या है, मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। This particular body was established in the year 1945 and इसका हेडक्वार्टर आपको कायरो के अंदर देखने को मिले। दिस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश करने का मिशन है to promote trade and economic growth among the member countries, यानी कि अरब कंट्रीज के जितने भी मेंबर कंट्रीज है उनमें ट्रेड को इन्हांस करना, इकोनॉमिक ग्रोथ को इन्हांस करना, ये इसका मोटिव है। Founding members of Arab League are Jordan, Syria, Lebanon, Saudi Arabia, Yemen, Egypt and Iraq. तो यहाँ पे आपको इसके फाउंडिंग मेंबर्स के बारे में भी पता चल गया। अगर मैं 22 member states and 4 observer nations की बात करूँ किसकी, अरब लीग की, तो ये सारे 22 मेंबर स्टेट्स हैं अरब लीग के एंड 4 ऑब्जर्वर नेशन भी है जो कि इन फ्यूचर जो है वो उन्हें परमानेंट मेंबर मिल सकता है। Members of the Arab League, Arab League adhere to the charter, which is an agreement of 20 articles and 3 annexes. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी कुछ चार्टर है, ठीक है, जिस चार्टर के बेसिस पे, जिस प्रिंसिपल के बेसिस पे अरब लीग काम करता है। जैसे यूनाइटेड नेशंस के अंदर चार्टर है, वैसे यहाँ पे भी आपको चार्टर देखने को मिलेगा जिसके बेसिस में यहाँ पे सारा काम चलता है। So this was the very first news जिसमें हमने ये डिस्कस किया कि UAE which is United Arab Emirates, जो कि अरब लीग का मेंबर है, जो कि अरब लीग की चेयरमैनशिप, अ, यूएई के पा-, पास है एट प्रेजेंट, इसने यूनाइटेड नेशंस के अंदर रेजोल्यूशन प्रेजेंट किया कि पैलेस्टीन को फुल मेंबरशिप मिलना चाहिए, जहाँ पे 132 कंट्रीज ऐसी थी जिन्होंने पैलेस्टीन के फेवर में वोट किया, कुछ कंट्रीज ऐसी थी जिन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया, एंड कुछ कंट्रीज, 9 कंट्रीज ऐसी थी जिसने इसके अगेंस्ट में वोट किया। हमने डिस-, हमने पढ़ा कि कैसे यूनाइटेड नेशंस का आप मेंबर बन सकते हो, यूनाइटेड नेशंस के चार्टर में जो भी बातें लिखी हैं, जो भी ऑब्लिगेशंस हैं, उन ऑब्लिगेशंस को आपको मानना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा। आप एक पीस लविंग कंट्री होने चाहिए। एंड साथ ही साथ हमने देखा कि कैसे इससे रिलेटेड वोटिंग होता है कि आपको पहले एप्लीकेशन देना पड़ेगा सेक्रेटरी जनरल के पास, उसके बाद सेक्रेटरी जनरल ये एप्लीकेशन सिक्योरिटी काउंसिल तक पहुंचाएँगे। सिक्योरिटी काउंसिल में 15 मेंबर कंट्रीज हैं जहाँ पे 10 permanent, non permanent and 5 permanent members हैं। तो यहाँ पे 15 में से 9 वोट आपके फेवर में होने चाहिए। साथ ही साथ जो 5 परमानेंट मेंबर कंट्रीज है जिनके पास वीटो पावर है, वो आपके अगेंस्ट वोट नहीं करना चाहिए। अगर वोट कर दिए एप्लीकेशन कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे 15 में से 9 वोट लाने के बाद ये एप्लीकेशन आपका चला जाएगा जनरल असेंबली। जनरल असेंबली में जितने भी कंट्रीज हैं उसका 2/3 अगर आपको वोट मिल जाता है तो आप फुल मेंबरशिप के हकदार बन जाते हो। उसके बाद हमने देखा कि एक ऑब्जर्वर कंट्री का स्टेटस क्या होता है, उसके लिए क्या क्राइटेरिया है एंड ऑल्सो इसमें आपको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, ठीक है। अब डिस्कस करते हैं हम how the Olympic Games got the torch relay, a tradition with links to Greek mythology. So Olympics आने वाले हैं, इस बार जो ओलंपिक्स होने वाले हैं ये जून के मंथ में स्टार्ट हो जाएगा और इस बार का ओलंपिक्स कहाँ हो रहा है तो पेरिस फ्रांस के अंदर। तो आइए देखते हैं कि ओलंपिक्स में जो ये टॉर्च रिले, रिले का आप कह सकते हो ट्रेडिशन है, है ना, इसकी शुरुआत कब से हो रही है एंड ये, अ, ग्रीस के कौन सी, अ, ग्रीस के किस चीज से इंस्पायर्ड है, ठीक है। आइए इस पर्टिकुलर आर्टिकल में हम सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट को समझेंगे, डिटेल्स को समझेंगे, historical significance, motto, Olympic Games के बारे में समझेंगे, ओलंपिक सिंबल्स के बारे में समझेंगे, ओलंपिक टॉर्च रिले के historical background, inception of the torch relay, evolution of the tradition, इन सभी बातों को डिस्कस करेंगे। सो कॉन्टेक्स्ट क्या है? The 2024 summer Olympic Games which is 27th edition, which is 33rd edition है ना, हाँ 33rd Olympiad, also known as Paris 2025, is set to take place from July 26 to August 11, 2024 in France. तो यहाँ पे 2024 पेरिस ओलंपिक्स होने वाला है। इसकी शुरुआत जुलाई के मंथ से होगी, अगस्त को ये खत्म होगा। कहाँ पे होगा? पेरिस के अंदर होने वाला है। And this is going to be its 33rd edition, ये बात भी आपको याद रखनी है। अब डिटेल्स की बात करूँ तो Paris will serve as a main host city with 16 other cities across European France joining in the celebration of the sports. तो यहाँ पे पेरिस जो है ये मेन होस्ट सिटी होने वाला है, बाकी और भी 16 शहर ऐसे होंगे जो कि अलग-अलग गेम्स को होस्ट करेंगे। Additionally Tahiti, an island within the French overseas country of the French Polynesia, will host a subside. तो यहाँ पे तहीती भी एक इवेंट को होस्ट करने वाला है। After a disruption caused by the COVID-19 pandemic, the 2024 Summer Olympics will mark a return to the traditional 4-year Olympiad cycle. Generally जो ओलंपिक्स होते हैं वो हर 4 साल में होते हैं, बट बीच में कोविड आ गया था जिसकी वजह से ये चीजें जो है वो रुक गई थी। इससे पहले 2020 में टोक्यो में ये ओलंपिक्स हुआ था और अब 2024 में पेरिस के अंदर हो रहा है। The 2024 Summer Olympics set the stage for future edition of the games, including 2028 Summer Olympics in Los Angeles, 2032 Summer Olympics in Brisbane. तो 2028 का Summer Olympics Los Angeles USA में होगा, 2032 का समर ओलंपिक्स ब्रिस्बेन के अंदर होने वाला है। ये बात भी आपको याद रखनी है। अब हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस समझते हैं। Paris was awarded the games at the 131st International Olympics Council session in Lima, Peru on September 13, 2017, marking the city's third time hosting the Summer Olympics. So this is the third time कि पेरिस ओलंपिक गेम को होस्ट कर रहा है एंड पेरिस इस गेम को होस्ट करेगा। इसके लिए जो डिसीजन लिया गया था वो इंटरनेशनल ओलंपिक के सेशन के 131st सेशन में लिया गया था, जब ये सेशन पेरू के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था और वो डेट था 3 सितंबर 2017। So in this particular date International Olympic Committee के 131st सेशन में पेरू के अंदर जो सेशन हो रहा था, यहाँ डिसाइड किया गया कि Paris is going to host the 2024 Summer Olympics for the third time. ठीक है, this games will coincide with the centenary of Paris 1924, so cashing the rich history and tradition of the Olympic movement in France. It will also mark the sixth time France has hosted the Olympics, both summer and winter, and the first French Olympics since 1992 Winter Olympics in Albertville. तो यहाँ पे देखिए, आ, समर ओलंपिक्स फ्रांस ने, अ, फ्रांस ने 3 बार होस्ट किया है, ठीक है, बट इससे पहले जो है winter Olympics and French Olympics भी इसके द्वारा होस्ट किया जा चुका है। अब मोटो क्या है इसका, इस बार का मोटो क्या है? Motto for Paris 2024 is games wide open, reflecting the inclusive and welcoming nature of the event. तो ओलंपिक्स का हमेशा से एक नेचर रहा है कि सबको वेलकम किया जाता है, सब, सभी एथलीट्स को यहाँ पे वेलकम किया जाता है कि आप आइए, हम इक्वल अपॉर्चुनिटी देते हैं, आप कॉम्पीट करिए। तो इस साल का जो मोटो है that is game wide open, इस बार का मोटो है। This games will be the first to feature an equal number of male and female athletes, emphasizing the commitment to gender equality. And इस पर्टिकुलर एडिशन में पहली बार ऐसा हो रहा है जहां पे फीमेल एंड मेल्स की पार्टिसिपेशन दोनों बराबर होने वाली है और ये जेंडर इक्वालिटी की बात भी करता है। अब ओलंपिक गेम्स की बात करते हैं। The Olympic Games, often simply referred to as the Olympics, are a major international multi-sport event featuring summer and winter sport competition. तो यहाँ पे देखिए ओलंपिक गेम्स, जिसे हम जनरली ओलंपिक्स के नाम से भी जानते हैं, और यहाँ पे बहुत सारे इवेंट्स कराए जाते हैं, स्विमिंग कराया जाता है, रेस कराया जाता है, बहुत सारे इवेंट्स जो है वो कराए जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको अलग-अलग टाइप्स के ओलंपिक्स देखने को मिलेंगे, जैसे समर ओलंपिक्स, जैसे विंटर ओलंपिक्स, जैसे पैरा ओलंपिक्स, है ना, आपको डिफरेंट टाइप के ओलंपिक्स भी देखने को मिलेंगे। अब हिस्ट्री ऑफ ओलंपिक गेम्स की बात करूं तो the ancient Olympic Games were held in Olympia, Greece from the 8th century BC to the 4th century AD. They were dedicated to the Olympian gods and were an integral part of ancient Greek culture. तो इसकी शुरुआत जो है ऑफिशियल तरीके से तो 1894 में होती है, बट अगर मैं इसकी और पीछे की बात करूं तो इसकी सबसे पहले शुरुआत हुई थी ग्रीस के अंदर, है ना। और ये एट सेंचुरी बीसी से लेकर फोर्थ सेंचुरी एडी तक चलता है। The modern Olympic Games were revived in the late 19th century by Pierre de Coubertin, a French educator who sought to promote peace and international understanding through the sport. So यहाँ पे जो मॉडर्न ओलंपिक्स है इसकी शुरुआत 19th सेंचुरी में होती है, ठीक है, अ, 1896 में, sorry. The first modern Olympics were held in Athens, Greece in nineteen eighteen ninety-six with athlete from 14 countries competing in 43 events. तो देखिए ओलंपिक्स की जो शुरुआत है ये ग्रीस से होती है ना। ओलंपिया में सबसे पहली बार ओलंपिक्स की शुरुआत हुई थी बिटवीन एट्थ सेंचुरी बीसी से लेकर फोर्थ सेंचुरी एडी तक ये चलता है, ठीक है। अब मैं मॉडर्न ओलंपिक्स की बात करूं तो मॉडर्न ओलंपिक्स को रिवाइव करने का काम पियरे डी कोबर्टिन ने कहा था, जो, किया था, जो कि एक फ्रेंच एजुकेटर रह चुके हैं, ठीक है। और इनका ये मानना था कि स्पोर्ट्स, अलग-अलग स्पोर्ट्स करा के हम इंटरनेशनल पीस को मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। The first modern Olympics were held in Athens, Greece in 1896 with athletes from 14 countries ने पार्टिसिपेट किया था। इन 43 इवेंट्स को यहाँ पे कंडक्ट कराए गए थे। Since then, Olympic Games have grown significantly in scale and scope with thousands of athletes from over 200 countries participating in a wide range of sport. तो since then जो इवेंट्स की तादाद भी बढ़ती गई, नंबर ऑफ कंट्रीज जो पार्टिसिपेट करती है वो भी बढ़ता हुआ देखने को मिला। जो मेजर इवेंट्स होते हैं समर एंड विंटर ओलंपिक्स, उसकी अगर हम बात करें तो summer Olympics feature a wide variety of sports including athletics, swimming, gymnastics, cycling and many others. They are held in different cities around the world during the summer month. The Winter Olympics focus on cold weather sports such as skiing, snowboarding, ice hockey, figure skating. They are held in cities with suitable winter condition during the winter month. तो समर ओलंपिक्स में ज्यादातर वो गेम्स खेले जाते हैं जो कि समर रिलेटेड है, जैसे स्विमिंग खेला जाता है, जिम्नास्टिक्स, साइकिलिंग, रेसिंग, ये सारे गेम्स जो है समर ओलंपिक्स में। विंटर में ऐसे गेम्स जो कि कोल्ड वेदर स्पोर्ट्स हैं, जैसे स्कीइंग हुआ, ठीक है, आइस स्केटिंग हुआ, ये सारे जो है ये विंटर ओलंपिक्स में खेले जाते हैं। अब ओलंपिक सिंबल्स की बात करूं तो Olympic Games are associated with various symbol and tradition. अलग-अलग सिंबल, अलग-अलग ट्रेडिशन फॉलो किया जाता है, including the Olympic rings. Olympic rings represent करते हैं सा-, पांच अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स को। The Olympic torch relay and the lighting of the Olympic flame during the opening ceremony. तो यहाँ पे ओलंपिक गेम्स में अलग-अलग सिंबल्स, अलग-अलग ट्रेडिशन फॉलो कर, किए जाते हैं, जैसे Olympic rings, Olympic torch relay and lightning of the Olympic flame, ठीक है, ड्यूरिंग द ओपनिंग सीजन। इनमें ये तीन जो है इसके मेजर ट्रेडिशन है। The game also feature the award of gold, silver and bronze medal to top athlete in each event, as well as the playing of the Olympic anthem and raising the Olympic flag. तो यहाँ पे देखिए पूरे इवेंट में अलग-अलग चीजें होती है, जैसे ओपनिंग सेरेमनी हो रहा है तो ओलंपिक फ्लेम को यहाँ पे लाइटन किया जाता है, साथ ही साथ यहाँ पे ओलंपिक रिंग, ठीक है, ओलंपिक टॉर्च रिले भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको gold, silver and bronze medal मिलता है, जो अच्छा परफॉर्मेंस करता है उसको गोल्ड मिलता है, है ना, रिस्पेक्टिव इवेंट में, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। उसके बाद ओलंपिक फ्लैग को यहाँ पे होस्ट किया जाता है, ओलंपिक एंथम को भी यहाँ पे गाया जाता है, ये बात भी है। अब ओलंपिक टॉर्च रिले की बात करते हैं, इसकी हिस्ट्री की बात करते हैं। So the Olympic torch relay, a cherished tradition of the modern Olympic Games, hold deep roots in ancient Greek mythology and serve as a symbol of continuity, unity and the spirit of competition. तो ये जो ओलंपिक टॉर्च रिले का आप कह सकते हैं ट्रेडिशन है ओलंपिक्स के अंदर, ये काफी ज्यादा पुराना है एंड ये ग्रीक माइथोलॉजी से उठकर आता है और ये हमें बताता है कि it is a symbol of continuity, unity and a spirit of the competition. Historical background की बात करें अगर हम ओलंपिक टॉर्च रिले की, a significant aspect of the ancient game was the Olympic truce और Ekecheiria established in 9th century BC, allowing safe passage for athletes amidst the warring state of Greece. However, the celebration of the ancient Olympics was halted in nine, three, uh, 393 AD by the Christian Emperor Theodosius I, only to be revived in 1896 by French educator Pierre de Coubertin, marking the beginning of the modern Olympic era. तो आप देखोगे 393 AD में ओलंप-, जो एंशिएंट ओलंपिक्स हुआ करता था, जिसकी शुरुआत ग्रीस से हुई थी, उसको बंद कर दिया जाता है। उसके बाद मॉडर्न ओलंपिक्स की शुरुआत दोबारा से 1896 में सबसे पहले एथेंस में खेला गया। एंड पियरी डो गोबर्टिन, पियरी डी कुबर्टिन जो है ये, अ, फ्रेंच एजुकेटर था जिन्होंने इसको रिवाइव किया। अब inception of torch relay, torch relay की शुरुआत कब हुई, टॉर्च रिले का जो ट्रेडिशन है इसकी शुरुआत कब हुई? The tradition of the Olympic torch relay was proposed by Carl Diem, Secretary General of the Organizing Committee of the Berlin Games, inspired by ancient Greek torch races. So यहाँ पे एंशिएंट टाइम पे ग्रीस में जब ओलंपिक्स हुआ करते थे, ठीक है, वहाँ पे टॉर्च रेसेस हुआ करते थे, ठीक है, तो उसी चीज को यहाँ पे पहली बार सुझाव रखा गया by the organising, organising committee के सेक्रेटरी जनरल कार्ल डियम जी के द्वारा। In preparation for the 1936 Summer Olympics in Berlin, a symbolic flame was lit in Olympia and transported to Berlin, marking the first Olympic torch relay. So यहाँ पे 1936 में पहली बार बर्लिन के अंदर हो रहे समर ओलंपिक्स के अंदर एक फ्लेम को जलाया गया ओलंपिया के अंदर और उसको बर्लिन तक पहुँचाया गया, और सबसे पहली बार जो टॉर्च रिले है वो यहीं पे होता है। The flame symbolizing purity and continuity, ये जो फ्लेम है टॉर्च रिले की जो फ्लेम है ये कॉन्टिन्यूटी एंड, uh, प्योरिटी को दर्शाता है। Was lit using the sun rays in Olympia, reflecting the significance of fire in Greek mythology and the perpetual flame maintained in the Greek flames. तो सबसे पहली बार जब 1936 बर्लिन गेम्स में इस ओलंपिक टॉर्च रिले का इस्तेमाल किया गया था। ओलंपिया में फ्लेम को जलाया गया था एंड बर्लिन तक पहुँचाया गया था। तो यहाँ पे जो आग का इस्तेमाल किया, यानी कि सूर्य के किरण से आग जो है वो फ्लेम को जलाया गया, और ये बताता है, है ना, ये बताता है इंपॉर्टेंस ऑफ फायर, ये बताता है ग्रीक माइथोलॉजी के बारे में एंड ग्रीक टेम्पल्स में जो फ्लेम्स का इंपॉर्टेंस था इसके बारे में। अब उसके बाद इवोल्यूशन क्या हुआ इस ट्रेडिशन में? The torch relay tradition was evolve to embrace inclusivity and diversity along thousand of people from different background to participate in carrying the Olympic flame, है ना। Common people now have the opportunity to engage in this his-, historic event by reaching out to the organizing committee, reflecting the democratization of the Olympic movement. The identity of the final torch bearer who carried the flame to the opening ceremony is shrouded in secrecy, adding an element of anticipation and excitement to the games. Historically, torch bearers were predominantly young male athlete, reflecting the societal norm of the time. तो आप देखोगे जो फ्लैग बियरर होगा, ठीक है, जो फ्लेम को कैरी करेगा, इसका नाम डिस्क्लोज नहीं किया जाता है ताकि जो है लोगों के अंदर एक्साइटमेंट बना रहे और लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और बहुत ज्यादा आनंद उठाते हैं। However, the tradition saw a significant shift towards inclusivity at Munich Game 1972 when women and individuals with disability were first included among the torch bearer. तो यहाँ पे 1972 के म्यूनिख गेम्स में जो डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं एंड वुमेन्स हैं, उन्होंने टॉर्च बियरर का काम किया, जो कि इस ट्रेडिशन का इवोल्यूशन भी कह सकते हैं। The flames one ignited remains alight until the closing ceremony, is serving as a beacon of hope, unity and athletic excellence. और एक बार जब फ्लेम जलाया जाता है, इसको सेरेमनी के एंड तक, जब तक ओलंपिक गेम खत्म नहीं होता तब तक जला के रखना, रखा जाता है, जो कि सिंबलाइज करता है होप को, यूनिटी को एंड एक्सेलेंस को, ठीक है। सो ये था हमारा आज का दूसरा न्यूज जिसने, जिसमें हमने डिस्कस किया ओलंपिक्स के बारे में, ओलंपिक्स के हिस्ट्री के बारे में, ओलंपिक्स की शुरुआत कब होती है, एंशिएंट ओलंपिक्स की शुरुआत कब हुई थी, मॉडर्न ओलंपिक्स की शुरुआत 1896 में हुई थी, जो सबसे पहला गेम्स एथेंस में खेला गया था, ठीक है। सो यहाँ तक आज के सेशन को रखते हैं, मिलते हैं कल Current Affairs के अपने अगले पड़ाव में। तब तक के लिए मैं शुभम सिंह अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत। <coughs>